डेली करंट न्यूज में अभी की खबर है, क्या है थाड? हाल ही में थाड यानी terminal high altitude area defence जैसी उन्नत मिसाइल रक्षा प्रणाली को अमेरिका ने इजराइल को भेजने का फैसला किया है। यह प्रणाली मिसाइल हमलों से बचाव के लिए डिजाइन की गई है और विशेष रूप से लंबी दूरी की बैलिस्टिक मिसाइलों को इंटरसेप्ट और नष्ट करने में सक्षम है। बता दें कि इजराइल और हमास के बीच बढ़ते संघर्ष और ईरान जैसे देशों से संभावित खतरे को देखते हुए थाड की तैनाती इजराइल की सुरक्षा बढ़ाने के लिए की जा रही है। चलिए अब जानते हैं थाड के बारे में। यह एक एंटी मिसाइल सिस्टम है जिसे लॉकहीड मार्टिन द्वारा विकसित किया गया है। यह प्रणाली टर्मिनल चरण यानी अंतिम चरण में आने वाली बैलिस्टिक मिसाइलों को निशाना बनाकर हवा में ही नष्ट कर देती है। इसकी उच्च गति और सटीकता इसे अन्य मिसाइल रक्षा प्रणालियों से अलग बनाती है। चलिए अब देखते हैं थाड की तकनीकी विशेषताएं और महत्व। लंबी रेंज और उच्च एल्टीट्यूड। यह 150 किलोमीटर से अधिक ऊंचाई पर इंटरसेप्ट करने में सक्षम है। मोबाइल सिस्टम, इसे ट्रकों पर तैनात किया जा सकता है और जल्दी से एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाया जा सकता है। प्रभावी रडार सिस्टम, इसका रडार सिस्टम मिसाइलों की ट्रैकिंग और इंटरसेप्शन के लिए महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। काइनेटिक किल तकनीक, यह मिसाइलों को बिना किसी विस्फोटक के केवल टक्कर के प्रभाव से नष्ट कर देता है। 360 डिग्री सुरक्षा कवच, यह दुश्मन के मिसाइल हमलों के खिलाफ पूरी सुरक्षा कवच प्रदान करता है। यह प्रणाली इजराइल को लंबी दूरी के मिसाइल हमलों से सुरक्षा प्रदान करेगी। इजराइल पहले से ही आयरन डोम और एरो मिसाइल सिस्टम जैसी प्रणालियों का उपयोग कर रहा है। थाड प्रणाली इन प्रणालियों को लंबी दूरी के मिसाइल हमलों से निपटने के लिए पूरक रूप से काम करेगी। थाड की तैनाती से अमेरिका और इजराइल के बीच रक्षा सहयोग और मजबूत होगा। यह तैनाती यह भी संकेत देती है कि अमेरिका इजराइल को हर प्रकार के सामरिक खतरे से बचाने के लिए प्रतिबद्ध है। तो चलिए अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। थाड के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह एक एंटी मिसाइल सिस्टम है जिसे लॉकहीड मार्टिन द्वारा विकसित किया गया है। दो, हाल ही में इस प्रणाली को इजराइल ने अमेरिका को भेजने का फैसला किया है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी इनमें से कोई नहीं। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अभी के लिए बस इतना ही। धन्यवाद। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।